नमस्कार दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं आज के मेस रासिफल के बारे में कि आज का दिन मेस रासिवालों के लिए कैसा रहेगा दोस्तों वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्क्राइब करें और साथ मैं नोटिफिकेशन की बेल को भी दबाएं जिससे आप तक समय समय पर महत्पुन रासी फल पहुंच सके चले दोस्तों बात कर लेते हैं कैसा रहीगा आप की रासी वालों का आज का दिल दोस्तों आज आपके सोभाव में बहुती सतरकता देखने को मिलेगी कोई बड़ा फैसला लेते समय बहुत सावधानी रखेंगे क्योंकि आप पहले से भी काफी चोट खा चुके हैं आज आपकी सोच और प्लानिंग इसपश्ट रहेगी और साथ ही आपकी कलपना सकती का भी विस्तार होगा आज आपको कुछ अलग-अलग तरह के अनुबह होंगे और कई दिनों से घर में चली आ रही समस्या आज सुलच सकती है बच्चो का मन आज पढ़ाई में लगेगा जीवन साथी से कोई खुश कबरी आपको मिलेगी एक दूसरे के प्रती विश्वास और बढ़ेगा आप कोई ऑल-लाइन काम सुरू करने का विचार बनाएंगे इसका आपको बविश्य में बहुत इलाप मिलेगा दोस्तो साथी साथ आज धहरिये और सयम बना कर रखने की जरूरत होगी किसी नजदी की से चल रहा मन मुटाओ भी समापत होगा और बच्चो को लेकर चिंताई बढ़ेंगी साथी धन खर्च का भी योग बन रहा है आज धन तो आएगा मगर उतना नहीं जितने आपने चथा आज आप कोई भी फैसला लें बहतरे नंग से लें मन में सांती रहेगी दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव रहेगा कभी-कभी ऐसा मेसूस होगा सब कुछ होते हुए भी कुछ अधूरा है कुछ समय अध्यात्मिक कारियों में विवयत करें नकारत्मिक प्रिवर्ति के कुछ लोग आपको नुकसान पहुचाने की कोशिस करेंगे प्रंतु चिंता ना करें इसका आपके ओपर कोई असर नहीं होगा आर्तिक मामलों के बजट पर खास ध्यान देने की हावस्या होगी दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपका प्रिकारी से आपकी मुलाकात सफल रहेगी नौकरी में कोई महत्पून कारिया भार आपको सौपा जा सकता है लोगों के साथ विवार करते वक्त सावधानी रखें दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपकी लव लैप कैसे रहेगी पारिवारिक सुक सांती बनी रहेगी प्र और पतनी मिलकर घर में चल रही किसी समस्या का हल निकाल लेंगे प्रेम पिरसंगों के उजागर होने का खत्रा है बना हुआ है सावधान रहें दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपका सौष्त कैसे रहेगा दोस्तों यात्रा और वहां चलाते समय सावधानी रखें और मेडिटेशन आपको स्वस्त रखेगा और अधिक स्वस्त रहने के लिए नियमित योग करें व्यायाम करें प्राणायाम करें और स्वस्त रहें